सो गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको दो क्लिप सुना देता हूँ। पहली वाली है अनएडिटेड और दूसरी है एडिटेड। उसके बाद में देखेंगे कि मैंने इस क्लिप को कैसे एडिट किया, किन किन प्लगइन्स का यूज़ किया, किन किन सॉफ्टवेयर्स का यूज़ किया।
उसका हूँ उसमें हूँ से हूँ उसी का रहने दे। मैं तो प्यासा हूँ है दरिया वो जरिया वो जीने का मेरे। मुझे घर दे गली दे शहर दे उसी के नाम पे। उसका हूँ उसमें हूँ से हूँ उसी का रहने दे। मैं तो प्यासा हूँ है दरिया वो जरिया वो जीने का मेरे। मुझे घर दे गली दे शहर दे उसी के नाम पे।
तो मेरे ख्याल से आपको मालूम चल गया होगा कि मैंने किस तरह की यहाँ पे एडिटिंग की है। अगर आपको एडिटिंग अच्छी लगी है तभी ये वीडियो आपके काम का है, क्योंकि मैं आपको वही बताने वाला हूँ कि मैंने इस ऑडियो को एडिट कैसे किया। इनफैक्ट मैं अपनी हर वीडियो की जो ऑडियो को मैं इसी तरह से ही एडिट करता हूँ, मैं एडिट कैसे करता हूँ। और लास्ट में इस वीडियो के लास्ट में आपको ये बताऊंगा कि आप अपनी ऑडियो के ऊपर ऑटो ट्यून कैसे ला सकते हैं, जिससे आपकी जो वॉइस है वो थोड़ी निखर जाएगी वैसे, ठीक है। ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन ऑटो ट्यून का अभी बहुत ज़्यादा ज़माना चल रहा है। कुछ कुछ सिंगर्स ऐसे हैं जो ऑटो ट्यून के ऊपर ही बस ढेरों फैंस को बेवकूफ़ बना के रखे हुए हैं और अच्छे खासे पैसे कमा रहे हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, but before the beginning <laughs> let's roll the intro. तो गाइस, audio editing सिखाने से पहले मैं आपको एक बात बता देता हूँ कि ऑडियो एडिट करने से पहले आपको उसको एक अच्छे माइक से रिकॉर्ड करना बेहद ज़रूरी है। अगर आप अच्छे अच्छे तगड़े माइक से अगर आप रिकॉर्ड नहीं करोगे तो आपकी ऑडियो के अंदर वो वाली क्वालिटी नहीं रहेगी जिस क्वालिटी के बेस पे हम उसको एडिट कर पाएंगे। मान लीजिए अगर आपने आप अपने मोबाइल वाले माइक से रिकॉर्ड करते हैं तो audio editing इतनी ज़्यादा वर्क नहीं करेगी। आप अगर जो बोया वाला एम वन माइक हम लोग यूज़ करते हैं उससे एडिटिंग करेंगे, आप उससे रिकॉर्डिंग करोगे तब भी आपकी एडिटिंग इतनी ज़्यादा वर्कआउट नहीं करेगी। आपको एक अच्छा माइक लेना पड़ेगा। अच्छे माइक के लिए मैं आपको रिकमेंड करूँगा ये वाला माइक, ये मायोनो का ए यू ए जीरो फोर है, बजट माइक है, तीन से लेकर चार हज़ार के बीच में आता है। इसका रिव्यू आप देख सकते हैं, यहाँ पे आई बटन मिल जाएगा, यहाँ पे इसकी फोटो दिख रही है। आई बटन में भी इसकी लिंक दे रखी है, नीचे दे रखी है डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ पे जाके इस वीडियो को देख सकते हो। अगर आपको वीडियो माइक पसंद आता है तो ये मस्ट have mic है For everyone who makes fact videos, motivational videos, शायरी वगैरह, इस तरह का अगर साहित्य वाला वीडियो बनाते हो जिसमें आप मोस्टली वॉइस ओवर करते हैं, तो वॉइस ओवर के लिए ये वाला माइक जो है बेहद शानदार माइक है, आप जाकर चेकआउट कर सकते हैं। अब आते हैं एडिटिंग के ऊपर। तो एडिटिंग करने से पहले आपको एक आधा सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना पड़ेगा। अब वो डाउनलोड कहाँ से करना है ये मैं आपको बता देता हूँ। देखो, आपको इस वीडियो के नीचे एक लिंक दे रखी है डिस्क्रिप्शन में, मेरे Blog की है, ब्लॉगिस्तान डॉट इन, ठीक है। यहाँ पे मैंने एक आर्टिकल लिखा हुआ है, best audio editing software for YouTube videos, ठीक है। इस आर्टिकल के अंदर आपको सारी जानकारी भी मिल जाएगी और आपको सारे लिंक्स भी मिल जाएगी, ठीक है। तो आपको सबसे पहला जो सॉफ्टवेयर आपको डाउनलोड करना है that is Audacity. Audacity से मैं अपनी जो ऑडियो है वो रिकॉर्ड करता हूँ और ऑडियो को मैं एडिट करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे नीचे जाओगे तो आपको यहाँ पे यहाँ पर क्लिक करें ऐसा कुछ ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। ये ऑटो ट्यून वाला है और यहाँ पे audacity के लिए आपको इस लिंक पे क्लिक करना पड़ेगा। तो यहाँ पे क्लिक कर लेते हैं। यहाँ पे क्लिक करोगे तो आप audacity की जो होम पेज है इस पर आ जाओगे, इस Website की, और नीचे एक और लिंक मिल जाएगी आपको ऑटो ट्यून प्लगइन डाउनलोड करने के लिए, यहाँ क्लिक करें तो इस पर भी क्लिक कर लेते हैं। तो ऑटो ट्यून वाला प्लगइन हम लोग यहाँ से डाउनलोड कर लेंगे और audacity हम लोग यहाँ से डाउनलोड कर लेते हैं। तो शुरुआत करते हैं पहले audacity से, यहाँ डाउनलोड पे जाएँ, विंडोज़ पे क्लिक करें और फिर यहाँ पे लिखा हुआ है audacity 2.4.2, इस पर क्लिक कर दें। तो मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। इस पर क्लिक करोगे तो आपको छब्बीस एम बी की फाइल जो है यहाँ पर डाउनलोड होना शुरू हो जाएगी। आ, ये जब डाउनलोड हो जाए तो आप इसको ओपन कर लीजिए और रन कर लीजिए। मैंने पहले से इंस्टॉल कर रखा है तो मैं ज़्यादा इस पर टाइम वेस्ट नहीं करूँगा, ठीक है। अब यहाँ पे आते हैं ऑटो ट्यून वाला प्लगइन है, वो वाला प्लगइन डाउनलोड कर लेते हैं। तो यहाँ पे जी स्नैप पे आप डाउनलोड कर, यहाँ पे download the G snap V S T plugins. यहाँ पर आप विंडोज़ के लिए कर ले, थर्टी टू बिट है तो ये वाला, सिक्सटी फोर है तो ये वाला। मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ, मैं सिक्सटी फोर वाला बिट वाला यहाँ डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। एक बार मैं रिपीट कर देता हूँ कि आपको शुरुआत में जाना है मेरे Blog पे, इसके लिंक दे रखे डिस्क्रिप्शन में। एक ये वाला लिंक है जिससे आपको audacity वाला सॉफ्टवेयर डाउनलोड हो जाएगा और एक ये वाला लिंक है जिससे आपको ऑटो ट्यून प्लगइन जो है वो डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। अब क्या करना है, audacity वाले को इंस्टॉल कर लीजिए। इंस्टॉल करने के बाद में कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने खुलेगा, ठीक है। यहाँ पे देखो रिकॉर्डिंग का बटन भी आपको मिल रहा है, यहाँ पे आप ऑडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। मैं आपको प्रेफर करूँगा कि आप ऑडियो भी audacity से रिकॉर्ड करें और एडिटिंग भी इसी से करें। बहुत तगड़ी रिकॉर्डिंग करता है, बहुत तगड़ी एडिटिंग करता है। अब यहाँ पे आप माइक का सोर्स सुन लो भाई, कौन सा वाला माइक आप यूज़ कर रहे हैं। फिलहाल मैं जो मेरा यूएसबी कंडेंसर माइक्रोफोन है इससे मैं रिकॉर्डिंग दूसरे सॉफ्टवेयर से कर रहा हूँ, तो मैं एरे वाला चुन लेता हूँ। एरे यानी कि लैपटॉप का जो बिल्ट इन माइक्रोफोन है इससे मैं सुन लेता हूँ। मैं यहाँ से रिकॉर्डिंग का बटन चालू करता हूँ, ये रिकॉर्डिंग यहाँ पे हो रही है, ठीक है। अब ऊपर यहाँ देख रहे हैं कि इसके ऑडियो का लेवल कितना ज़्यादा है, आप इसको कम ज़्यादा भी कर सकते हैं यहीं से सीधा। देखो ये प्लस पे गया हुआ है, इसको हल्का नीचे कर दोगे तो ऑडियो लेवल को ये थोड़ा मिनिमाइज कर देगा, ठीक है। आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पे लाल लेवल तक यानी कि रेड लेवल तक आपका पहुँचना नहीं है, वहाँ से आपके ऑडियो जो फटना शुरू हो जाती है, ठीक है। तो इस लेवल को आप थोड़ा कम ही रखें। मैं यूजुअली इसको थर्टी परसेंट तक रखता हूँ अपने माइक से।
तो ये जो आपके सामने ऑडियो रिकॉर्ड हो रही है, ये पूरी ऑडियो आपके सामने रिकॉर्ड हो चुकी है, ठीक है गाइज। अब रिकॉर्ड हो चुकी है, अब करना क्या है, जिस किसी भी पार्ट को आपको यहाँ पे एडिट करना है, सिंपली क्या करना है कि आपको डबल क्लिक करके उसको सेलेक्ट कर लेना है। ये सेलेक्ट हो गया, अब आप इस पे सारा काम कर सकते हैं, ठीक है। मैंने एक ऑडियो क्लिप पहले से ही रिकॉर्ड कर रखी है, मैं उसी पे काम करूँगा। तो ज़्यादा मैं कुछ ना करते हुए मैं इसको सिंपली यहाँ से क्रॉस लगा दूंगा, ठीक है। मैं इसको अनसेव कर दूंगा। अब मैं वापस जाऊंगा अपने उस फोल्डर में जहाँ पे मैंने उस ऑडियो को रखा हुआ है। तो मैंने ये वाली जो ऑडियो है इसको मैंने रिकॉर्ड करके रखा हुआ था, ये मैंने थोड़ा सा गाना गाया था, कोशिश की थी महज। तो ये लगभग दो मिनट का एक क्लिप है जिसमें मैंने गाना गाया था। अब मैं इसको एडिट करना शुरू करने वाला हूँ, ठीक है। इस वीडियो के लास्ट में आपको बताऊंगा कि आप ऑटो ट्यून कैसे इंस्टॉल करेंगे, कैसे यूज़ करेंगे। अभी जो बाकी वाली एडिटिंग होती है जिसमें हम लोग कंप्रेसर लगाते हैं, जिसमें हम लोग नॉइज़ को रिमूव करते हैं, रिवर्ब लगाते हैं, वो सब चीज़ें इस पर सीख लेते हैं, ठीक है। तो करना यही है कि सिंपली आपको कंट्रोल ए कर देना है। कंट्रोल ए करने का मतलब ये आपने पूरे को सेलेक्ट कर लिया, आप पूरे को ही एडिट करना चाहते हैं। सबसे पहले आपको इफेक्ट में जाना है। यहाँ पे सारा काम जो है इफेक्ट ही करता है। इफेक्ट में जाना है, आपको बेहद सारे खूब सारे इफेक्ट्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। आप नीचे वाले इस एरो पे क्लिक करोगे तो आपको बहुत सारे और भी इफेक्ट जो यहाँ पे इंस्टॉल्ड हैं ये आपको मिल जाएंगे। जितने भी इफेक्ट्स यहाँ पे इंस्टॉल्ड है आप इनको प्लगइन्स बोलते हैं। तो ये सारे आपके प्लगइन्स हैं। सबसे पहले प्लगइन कौन सा यूज़ करना है आप देखते रहिए, आप step by step चलना, आपकी ऑडियो अपने आप ही अच्छे से रिकॉर्ड हो जाएगी और अच्छे से एडिट भी हो जाएगी, ठीक है। सबसे पहले आपको यहाँ पे जाना है फिल्टर कर्व पे। कहाँ पे जाना है दोस्तों? फिल्टर कर्व, ये रहा। यहाँ पे मैनेज पे क्लिक करना है। मैनेज पे जाके आपको यहाँ जाना है फैक्ट्री प्रीसेट्स पे। उसके बाद में आपको जाना है यहाँ बैस बूस्ट पे। बैस बूस्ट क्या है, जब आप ऑडियो रिकॉर्ड करते हैं तो बैस का जो लेवल होता है वो कभी-कभी ज़्यादा होता है, कभी-कभी कम होता है। तो जनरली जब आप बिना किसी फिजिकल टूल के सिर्फ माइक से रिकॉर्डिंग करते हैं तो बास हल्का सा कम ही रिकॉर्ड होता है। तो आपको यहाँ पे आके उसको एनहांस करना पड़ता है। तो एनहांस कितना करना है, इस बॉक्स को पकड़ के नीचे वाली लाइन के बराबर लेके आना है, यहाँ पे फिर ओके कर देना है। अब ये आपका जो बेस बूस्ट यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। फिर से वापस इफेक्ट में जाना है, फिर फिल्टर कर्व में जाना है, फिर मैनेज पे जाना है और उसके बाद में आपको यहाँ मिल जाएगा ट्रेबल बूस्ट। जैसे हमने बेस बूस्ट किया था वैसे हम ट्रेबल बूस्ट भी करना है। बस बेस बूस्ट में हमने ये इस बॉक्स को नीचे लेके गए थे, यहाँ पे कुछ नहीं करना और सिंपली यहाँ पे ओके कर देना है। अब इस वाले क्लिप के अंदर आपका बेस भी एम्पलीफाइड हो चुका है और ट्रेबल भी एम्पलीफाइड हो चुका है। तो यहाँ पे पहला स्टेप आपका क्लियर हो चुका है। सेकंड स्टेप में क्या करना है, सेकंड स्टेप में आपको जाना है, यहाँ पे आपको कंप्रेसर लगाना है। अब यहाँ पे आप कंप्रेसर ढूंढ लीजिए, कंप्रेसर ये रहा।
कंप्रेसर की जो प्रॉपर्टीज है आप देख लीजिए, थ्रेशोल्ड यहाँ पे माइनस बारह पे है, नॉइज फ्लोर यहाँ पर माइनस फोर्टी डी पे है, डीबी मतलब डेसिबल, रेशियो टू वन का रखा हुआ है, अटैक टाइम 0.20 सेकंड्स का है, रिलीज टाइम 1.0 सेकंड्स का है। ये टेक्निकल चीज़ें हैं जो ऑडियो प्रोफेशनली एडिट करता है ये समझ पाएगा। आपको सिंपली ये वाली प्रॉपर्टीज़ वहाँ पे लगा देना, ठीक है, ज़्यादा माथाफोड़ी आप नहीं करना, ठीक है, ज़्यादा सोचना मत, आप सिंपली लगा दीजिए, क्योंकि आपकी ऑडियो के हिसाब से मैंने पहले से ही सारी प्रॉपर्टीज़ को सेटअप किया हुआ है। ये वाली प्रॉपर्टी लगा के आप बस ओके कर दीजिए, ठीक है, ये कंप्रेस कर देगा। देखो कंप्रेस करने का मतलब ये है कि जो लेवल्स बहुत ज़्यादा बढ़े हुए हैं, जहाँ पे स्पीकर के फटने जैसी आवाज़ आती है, फरफराट की आवाज़ आती है, उसको ये कंप्रेस कर देता है, समझ गए। तो उसको कंप्रेस कर देगा, जो आवाज़ दबी हुई है उसको ये निखार देगा, ठीक है। ज़्यादा ऊपर है उसको नीचे लेके आएगा और जो नीचे है उसको ऊपर लेके आएगा, दोनों को बैलेंस बिठा देगा, ठीक है। उसके बाद वापस इफेक्ट पे जाना है। इफेक्ट में जाने के बाद यहाँ पे लिमिटर पे जाना है। लिमिटर पे जाओगे तो सारी ऑडियो को ये एक लेवल में लेके आ जाएगा, ठीक है। जो कंप्रेसर ने गलती की थी वो यहाँ पे आपको सॉफ्ट लिमिट रखना है। सारी प्रॉपर्टीज आप देख लीजिए, यहाँ पे फोर है, यहाँ पे जीरो जीरो है, माइनस तीन है, ये दो है, फिर नो है। इस तरह की प्रॉपर्टीज को आप अप्लाई कर दें और सिंपली ओके कर दें। तो यहाँ पे लिमिटर भी लग चुका है, ठीक है, बेस भी बूस्ट हो चुका है, कंप्रेसर भी लग चुका है। अब आपका लगभग सारा काम यहाँ पे हो चुका है। एक बार आप वापस इफेक्ट में जाएं, ठीक है, ये दो स्टेप आप कंप्लीट हो चुके हैं। थर्ड स्टेप पे आते हैं। थर्ड स्टेप पे जाने के बाद हम क्या करना है, यहाँ पे आपको जाना है, नॉर्मलाइज पे क्लिक कर देना है, ठीक है। नॉर्मलाइज पे क्लिक करोगे तो हल्का सा लेवल और बढ़ जाएगा यहाँ पे ऑडियो का। तो देखिए लेवल हल्का सा बढ़ चुका है। अब आता है मेन स्टेप, यानी कि नॉइज रिमूव करने का। नॉइज रिमूव करने का तरीका इसमें बहुत शानदार है, बहुत तगड़े तरीके से आप नॉइज रिमूव कर सकते हो, बाकी आपके ऑडियो के ऊपर ज़्यादा इफेक्ट भी नहीं पड़ेगा। तो नॉइज़ रिमूव करने के लिए आपको पहले इसको बताना पड़ेगा कि कौन सी वाली नॉइज़ है, कौन सी वाली नॉइज़ नहीं है। ज़्यादातर सॉफ्टवेयर में क्या होता है कि वो अपने आप ही नॉइज़ को डिटेक्ट करता है और अपने आप रिमूव करता है। यहाँ पे इसको बताना पड़ेगा भाई ये वाली नॉइज़ है, ये जो बताया है ना यही नॉइज़ है, इसी को रिमूव करना। तो ये बहुत तरह से बहुत सही तरीके से डिटेक्ट करता है और उतने ही सही तरीके से रिमूव करता है। तो सिंपली हम क्या करते हैं, इसमें से जो नॉइज़ वाला पार्ट है उसको देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे ये वाला जो पार्ट है मुझे पता है ये नॉइज़ है, ठीक है, ये ये जो आवाज़ होती है नॉइज़ होती है, ठीक है। मैंने इसको सेलेक्ट कर लिया। अब सिंपली मैं सॉफ्टवेयर को बोलूँगा भाई ये वाली नॉइज़ है, इसको रिमूव करना है। क्या करूँगा मैं, इफेक्ट पे जाऊँगा, सेलेक्ट करना, सेलेक्ट करने के बाद में इफेक्ट पे जाना, उसके बाद में यहाँ पे जाना नॉइज़ नॉइज़ रिडक्शन पे, ठीक है। अब इस पर क्लिक करते ही ये पकड़ लेगा भाई आपने ये वाली चीज़ सुनी है ना, तो ये वाला पार्ट नॉइज़ वाला मैं मान लेता हूँ, ये नॉइज़ वाला पार्ट है। अब यहाँ पे गेट नॉइज़ प्रोफाइल, मतलब कितने हिस्से में इस नॉइज़ को रिमूव करना है, तो यहाँ पे कंट्रोल ए कर दे भाई पूरे हिस्से से मुझे ये वाले नॉइज़ को रिमूव कर दो। वापस आप यहाँ पे इफेक्ट पे जाइए, इफेक्ट पे जाने के बाद में यहाँ पे अगेन नॉइज रिडक्शन पे क्लिक कर दीजिए और यहाँ पे सिंपल नॉइज़ को रिड्यूस करना है और ओके कर दें। तो यहाँ से आप देख पाएंगे कि देखो अब देखो यहाँ पे एक फ्लैट सरफेस आपको देखने को मिल रहा है। पहले यहाँ पे उतार चढ़ाव था हल्का सा, एकदम फ्लैट हो गया, यानी, यानी कि आपकी नॉइज़ यहाँ पे रिमूव हो चुकी है। अगर आपको लगता है कि नॉइज़ बची हुई है तो फिर से यहाँ आप क्या करें, उतने भाग को आप सेलेक्ट करें, फिर से यहाँ पे इफेक्ट पे जाएँ। इफेक्ट जाने के बाद में आप यहाँ पे नॉइज़ रिडक्शन पे जाएँ, फिर से आप गेट नॉइज़ प्रोफाइल पर क्लिक करें, कंट्रोल ए करें और अप्लाई कर दे, दैट्स इट. तो फिर से ये रिमूव हो जाएगी। मैं आपको बोलूँगा बस एक बार रिमूव करें, ज़्यादा बार बार रिमूव करोगे तो हो सकता है कि आपका मेन ऑडियो है वो हल्की सी दब जाए। ठीक है, आगे चलते हैं। तो गाइस यहाँ तक हमने सीख लिया कि एक ऑडियो को रिकॉर्ड कैसे करते हैं, उसमें बेसिक बेसिक एडिटिंग कैसे करते हैं। अब जो ये एडिटेड सैंपल आपके सामने आया है, सुनने के, सुनने में आपको मालूम चलेगा कि इसमें बहुत ज़्यादा फर्क आ चुका है पहले से और काफ़ी ज़्यादा अच्छी वॉइस हो गई है। इसमें अभी भी कुछ एडिटिंग करनी है, मैं आपको समझा देता हूँ क्या क्या करना है। आपको सिंपली पूरे को सेलेक्ट कर ले। अब करना क्या है, यहाँ पे इफेक्ट पे जाना है। आप देखेंगे यहाँ पे जो आवाज़ है बहुत ज़्यादा लाउड हो गई है। ठीक है, इसको नॉर्मल करने के लिए आपको सिंपली क्या करना है, लाउडनेस नॉर्मलाइजेशन पे क्लिक कर देना। ठीक है, और यहाँ पे बस ओके कर दीजिए। अब ये जो आवाज़ है आपकी ये नॉर्मलाइज हो चुकी है, इसका जो लाउडनेस है वो नॉर्मलाइज हो चुका है। देखिए जब आपने ऑडियो को एडिट नहीं किया था तो उसका लेवल कुछ यही था, ठीक है, लेकिन यहाँ पे अब ये ऑडियो एडिट होने के बाद में वो लेवल पहले वाला आया है। ठीक है, इसका मतलब ये है कि यहाँ पे जो भी चीज़ें, जो भी नोट्स डाउन डाउन थे वो अप आ चुके हैं, जो अप थे वो डाउन जा चुके हैं, एकदम सही से नोट्स हो चुके हैं। बेस भी इनफ है, ट्रेबल भी इनफ है, नॉइज़ भी यहाँ पे रिड्यूस हो चुकी है। तो ये सैंपल आपका सुनने को तैयार है। लास्ट में एक हल्का सा इफेक्ट डाल सकते हो, वो एडिशनल इफेक्ट है और वो क्या है, ऑप्शनल है, आप अपने वॉइस के हिसाब से डाल सकते हैं। जैसे अगर आप इफेक्ट्स वाली वीडियो बनाते हैं, आप ये चाहते हैं कि आपकी ऑडियो के अंदर हल्का सा एक रिवर्ब आए। रिवर्ब का मतलब क्या होता है, जैसे एक बहुत बड़ा कमरा होता है तो एक सराउंड इफेक्ट सुनना होगा आप लोगों ने, आवाज़ गूंजती है हल्की हल्की, है ना। तो अगर आप ये वाला सैंपल सुनेंगे
उसका हूँ उसमें हूँ से हूँ उसी का रहने दे।
तो यहाँ पे आपको हल्की सी एक आवाज़ में गूंज सुनाई दी होगी। तो इस गूंज के लिए हम लोग एक रिवर्ब का ऑप्शन यहाँ पे डाल सकते हैं। सिंपली यहाँ पे आप इफेक्ट पे जाएं, इफेक्ट पे जाने के बाद यहाँ पे आप रिवर्ब का ऑप्शन ढूंढ लें, ये रहा रिवर्ब का ऑप्शन, और इस प्रॉपर्टी को आप यहाँ पे कॉपी कर, मैंने रूम साइज यहाँ पे 10 का रखा हुआ है। अब 10 का रूम साइज रखने का मतलब ये है कि भाई ये 10 बाई 10 का कमरा है। अब 10 बाई 10 के कमरे में जितनी आवाज़ गूंजती, जितना इको आता है, उतनी, उतना ही परसेंटेज के अंदर आपको ये इको डाल देगा। ठीक है, 10 ज़्यादा नहीं है और कम भी नहीं है। तो मैं यहाँ पे ओके कर दूंगा तो यहाँ पे ये रिवर्ब भी आ जाएगा। अब ऑडियो हो फाइनल हो चुकी है। अब तो अब यहाँ से हम चलते हैं ऑटो ट्यून की तरफ। तो देखो ऑटो ट्यून का ऑप्शन भी यहाँ पे इफेक्ट में आएगा, लेकिन अभी आपको देखने को मिलेगा नहीं। और देखने को क्यों नहीं मिलेगा, क्योंकि हमने उसको इंस्टॉल ही नहीं किया है। तो आपको याद होगा मैंने इस वीडियो की शुरुआत में इस Website से आपको मैंने एक प्लगइन डाउनलोड करवाया था, ठीक है, जी स्नैप 64 बिट से, ठीक है। तो वो यहाँ पे आपका डाउनलोड यहाँ पे हो चुका है, एक बार आप चेक कर लीजिए। हाँ, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जी स्नैप नाम से एक प्लगइन डाउनलोड हो चुका है, आप इसको यहाँ पे एक्सट्रैक्ट कर लें, ठीक है। अब ये एक्सट्रैक्ट हो चुका है, यहाँ पे दो फाइल मिलेगी, एक तो जी स्नैप डी एल एल है, उसके बाद में है आपका जी वी एस लाइसेंस है। तो जो आपका प्लगइन है वो ये वाला है। इस प्लगइन को यहाँ से आप क्या कर ले, कट कर लें, यानी कि कंट्रोल एक्स कर दें। उसके बाद में आप विंडोज़ सी वाले फोल्डर में जाएं, प्रोग्राम फाइल्स एक्स एटी सिक्स में जाएं, यहाँ पे आप audacity को ढूंढ लें, यहाँ पे आप प्लगइन्स में जाएं और यहाँ पे जो आपने फाइल यहाँ से कट की थी इसको यहाँ पेस्ट कर दें, कंटिन्यू कर दें। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं कि जी स्नैप यहाँ पे आ चुका है। अब हम वापस से उस फाइल को ओपन कर लेते हैं, ठीक है। अब आप यहाँ पे इफेक्ट में जाइए, ऐड और रिमूव प्लगइन्स पे जाइए, न्यू पे जाइए और यहाँ पे जी स्नैप का ऑप्शन मिल जाएगा। आप सिंपली इसको इनेबल कर दें और ओके कर दें। अब इतना सब हो जाने के बाद में सिंपली आपको उस पार्ट को चूज़ करना है, सेलेक्ट करना है जिसको आपको एडिट करना है। तो हम लोग क्या करते हैं, उस पार्ट को यहाँ से सिलेक्ट कर लेते हैं। अब यहाँ से आप इफेक्ट में जाएँ, यहाँ पे जी स्नैप को ढूंढें और आपके सामने अब ये पैनल ओपन हो चुका है। दोस्तों अब ये पैनल जो है देखिए, इसमें डिटेक्शन है, करेक्शन है, ये इसके बाद क्या लिखा मिडी है, पता नहीं क्या क्या है। देखिए मुझे audio editing का इतना ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है, मैंने आज तक ऑटो ट्यून का यूज़ नहीं किया। मैंने जो जो इफेक्ट यूज़ किए हैं, इनफैक्ट जो जो इफेक्ट्स मैं यूज़ करता हूँ मैंने सब आपको बता दिए पहले ही। मैं ऑटो ट्यून कभी लगाता नहीं हूँ, ठीक है। अब आपको लगाना है तो you have to play with all these features. आपको इन सब फीचर्स के साथ प्ले करना पड़ेगा, खेलना पड़ेगा, लगा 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 देखो किससे कितना क्या फ़र्क पड़ रहा है। जो आपके लिए अच्छा हो उस प्रीसेट को आप यूज़ करना शुरू कर दें। तो मेरे ख्याल से आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इस वीडियो को थम्स अप दे और मुझे एक अच्छा पॉजिटिव सा कमेंट करके मोटिवेट करें, ताकि मैं आप आने वाले वीडियोस के अंदर भी आपको ऐसे इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करा सकूँ। Thank you very much. मैं आपसे अगले वीडियो मिलता हूँ, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।